हेलो सुन्ट, वेलकाम बैक टो इनके स्काडमी चलिए गईज, आज से हम लोग एक नई टॉपी के स्टार्ट करते हैं और ये है बच्चो, SHM इसे हम लोग सिंपल हर्मोनिक मोशन कहते हैं शॉट में बोलते हैं SHM बहुत फेमस शॉट नेम है इसका बच्चो, इस चाप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस चाप्टर की कुछ इंपॉर्टेंस समझ लेते हैं और इसमें इसकी डिफिकल्टी लेबल के बारे में थोड़ी से जचा करेंगे, ठीक है बच्चो, अभी तक हम लोगों ने बच्चो, हम लोगों को हमेशा एक नहीं नहीं फिजकल्टी और उसके अप्लिकेशन के बारे में पढ़ना था रोटेशन वाले चैप्टर में तो आपने देखा था कि पूरी की पूरी नहीं आईडिया ही थी पूरे एंगुलर सेंस से सारा कुछ को पढ़ना था टॉर्क पढ़ना था, एंगुलर मोमेंटम पढ़ना था, एंगुलर इंपल्स पढ़ना था, एंगुलर वर्क क्या होती है, एंगुलर रोटेशनल, रोटेशनल एक्चुली वर्क क्या होती है उसमें टोटल इनर्जी हम कैसे निकालते हैं बहुत तरह की बाते हमने देखी थी ठीक है? हर कुछ नया नया हमें मिला था उसी तरीके से अगर शुड़ू की बात करे काइनमेडिक्स में भी आपको एक नही नही बाते motion के बारे मिली थी फिर NLA में पढ़े थे constraint relation में कुछ नही बाते मिली थी जैसे जैसे बच्चो रोटेशन से पहले वाले चैप्टर में आपने बढ़ा तो आपको हमेशा हर चैप्टर की need होती चलीगी हमारे नेचर को समझने के लिए हर चीज़ को जाना जरूरी था work energy power क्या है energy की conservation क्या है work energy theorem क्या है हर कुछ हमारे nature से क्या होता है connect करता है और बच्चो center of mass chakra में पढ़ा था conservation of linear momentum उसके application को भी हमने देखा था और nature में ये सारी चीज़ एक्जिस्ट करती है उसके बच्चो हमने ने fluid mechanics किया और fluid mechanics में हमने कोई नई physical quantity बहुत सारे equation of continuity के बारे बात कर ली मतलब उसमें कोई नई physical quantity से मुलाकात नहीं हुई थी situations जरूर नहीं थी एक fluid में बात कर रहे थे fluid के अंदर बात कर रहे थे surface की बात कर रहे थे अब उसी type का आगे का चाप्र होने वाला है नया कुछ भी नहीं physical quantity होगा जितनी physical quantity आपने पड़ी हुई है उसी को utilize करना है एक situations create करनी है और फिर उसको realize करना है मतलब कुल मिला करके difficulty wise बात करोगे तो मैं इसको moderate से थोड़ा नीचे जालता हूँ simple harmony motion JEE के ख्याल से देखा जाये तो weak part है उसका questions हो जाते हैं 100% ठीके बाचो और importance की जहां तक बात है तो भाचो SHM का idea अगर अच्छे से होगा तो 10 plus 2 में आपको LC oscillation को समझने में मदद मिलेगी waves को समझने में मदद मिलेगी waves तो आपको यहां भी पढ़ना है और 10 plus 2 में पढ़ना है तो cool मिला करके यह chapter बचो बहुत important हो जाता है application के ख्याल से ठीक है अब आगे चलके जब electrostatic पर होगे तो हर जगा पर भी SHM का concept आ जागा तो SHM की जो idea है वो आपको हर जगा मिलेगा तो आपको अच्छे से पढ़ना है यह chapter काम का है बहुत लेकिन difficulty wise कुछ नहींगे इसमें तो चलिए स्टार्ट करते है simple harmonic motion अब चो इस word पर और इस type के motion पर हम थोड़ा देर बाद आएंगे ठीक है पहले हम लोग एक खास type का motion के बारे में डिस्कस करते हैं यूँ तो motion के type की बात करें तो अललग एंगल से अललग तरीके की बात होगी लेकिन vicious रूप से जिस type की motion के बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं वो यहाँ पर तीन type की motion डिस्कस करेंगे तीन type में एक type ये वाला है ठीक है इसको सबसे last में करेंगे आपको समझ में जागा मैं क्यों ऐसा कर रहा हूँ जिससे आपको तीरी देरे feel आ जाए ठीक तो चलिए start करते हैं इस chapter को तो इसमें सबसे पहले बच्चों हम लोग कुछ types of motion start करते हैं फिर simple harmonic motion पर बात करेंगे अच्छे से समझेगा कहें कोई दिक्कत नहीं होने देंगे types of motion इसमें तीन टाइप के motion विससे सबसे हमें discuss करनी है एक हमें पढ़नी है periodic motion दूसरी हमें पढ़नी है oscillatory motion और तीसरी जो हमें पढ़नी है SHM simple harmonic motion मैं shortly देता हूँ simple harmonic motion periodic motion क्या है periodic motion को harmonic motion भी कहते हैं तो चलिए एक है करके discuss करते हैं तो सबसे पहले हम लोग discuss करेंगे periodic motion या इससे simply हम लोग harmonic motion कहते है ठीक है यह है क्या actual जो लोग mathematics के student है 10 plus 2 में जाओगे तो आपको periodic function पढ़ाई जाएगी ठीक है periodic function और periodic motion थोड़ा relate करता है इसलिए मैं बोल रहा हूँ periodic function आगे चलके पढ़ाई होगी periodic function के बारे में थोड़ा सा idea ले लेते है कभी कभी कहीं इसकी जरूत पढ़ती है हमे तो एक बार छोड़ा सा idea ले ले लेते है periodic function क्या होता है फिर इस पर बात करेंगे बच्छो ऐसे physics में बहुत सारे function है जो repeat मारते है कभी सुना है sign x के बारे में तो सुना होगा कि वो repeat मारता है अब repeat मारने का मतलब क्या हुआ उसकी values repeat मारेगी ठीक है sign अगर मैंने बोला कि sign 30 degree क्या value कितना होता है half तो क्या half एक ही बार आएगा कि हजारों बार आएगा जड़ा बताओ एक ही बार आएगा यह हजारों बार आएगा वो लोगे सर्फ 30 degree पर भी होती है आगे चलके सर्फ 150 degree पर भी होती है अगर आपने trigonometry पढ़ा है तो trigonometry में हजारों करोरों एंगल्स होते है आपने देखा होगा कि अगर कहीं कोई लिग दे कि sign theta is half then find the theta तो आपने देखा होगा कि theta की general values हम रो लिकालते है generally इससे हमें क्या लेखते है sin 30 sin 30 को radian में pi by 6 लिग देते हैं बचो ओके तो theta का solution क्या लेते है n pi plus minus 1 की power n pi by 6 यह होता है ना बचो अगर आपने से math लोग पढ़े होगे इनके जगह पर 1,2,3,4,5 वगरा वगरा डालते चले जाओ फड़ा फड़ा और जैसी डालते चले जाओगे वैसे ही तुम्हें क्या होगा theta की 1000 values मिलती जाएगी उनमें से एक हम जानते है 30 ठी बात समझ में आ रही है ना तो यह बात कहने का यह मतलब हुगा कि क्या sin theta की value half क्या किसी एक बार आती है या करोरो बार आती है मतलब repeat मार रही है उको मार रही है न तो बहुत सारे ऐसे functions होते है जो लगातार क्या मारते है बच्छो repeat मारते है ठीक है repeat मारते है तो यह idea तो हो गया मतलब अगर हमसे कोई पूछे कि sin x function cos x function यह सब कैसी है या जो भी है यह सब कैसी function है periodic है कैसे function है बच्छो periodic है अभी आते हैं क्योंकि आज एकदम basic basic चचा करते हैं मैं काफे detail पूरा हूँ वाइस chapter को sin x का graph अगर खिचा जाए अगर आपने maths पढ़ी है तो sin x का graph कुछ ऐसा होता है अगर y और x का मतलब हो गया कि y equals sin x अगर हम लोग इसका graph खिचे तो ऐसा कुछ होता है आप में से बहुत सार लोग को पता भी हुगा कि एक चकर मानने का मतलब हुगा यह कहां पर आगे है बच्चो फिर एक चकर पूरा माल लिया तो यहां कितना हो गया यह पूरा एक चकर माल लिया तो एक चकर माल लिया तो यह कितना टॉप पर होता है πाई बाई बाई टू टॉप पर होता है बच्चो पाई बाई बाई टू तो आपका मतलब 1 value ठीक है और फिर आगे पाइट हो जाएगे यहाँ पाई हो गया एक घर इसका पाई का तो फिर अगला भी पाई का मतलब शुरू से कितना तो 2 पाई है यह समझ पा रहे हो अब आप मेरे को बताओ बच्चो देख के बताओ यह तो तो 3 पाई हो जाएगा और यह होगा 4 पाई अब बताओ कि कितने देर के बाद minimum कितना x है जिसके बाद यह y बराबर sin x repeat मार रहा है सोचिए इसकी value यहाँ से repeat मारने लगी देखिए यहाँ से value घरते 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 घरती निगटी में गई फिर बढ़ते बढ़ते जीरो फिर बढ़ते बढ़ते फिर वह value आगई फिर वसे तरह से तो इसके और इसके 20 की gapping कितनी है अगर निकालना चाहो तो निकाल सकते हो देखो तो एक पीछे से लेते हैं तो पीछे से हम पीछे ते जाते हैं तो 2 pi थोड़ आगे बढ़ते हैं तो थोड़ आगे बढ़ते हैं मतला 2 pi का gapping है यह 2 pi का gapping है ठीक है एक इंड से similar इंड से similar इंड पे 2 pi की gapping है तो आप देख सकते हो आप बोलोगे न कि after x equals 2 pi कहीं भी तुब रहो जैसे आप यहाँ रहो यहाँ पे आप 2 pi जाओगे तो आप यहाँ पहुचोगे तो उसके बाद जैसे यह function ऐसे जा रही है फिर ऐसे function जा रही है मतला अपने आपको क्या कर रही है बचो repeat मार रही है तो कोई भी जो periodic function होता है वो अपने आपको क्या करती है repeat मारती है after a certain interval ठीक है certain value के बाद रिपीट मारते रहती है minimum ऐसे तो कोई कहेगा कि sir मैं तो 2 pi 4 pi के बाद repeat सोचूँगा हाँ लेकिन 4 pi के बाद repeat मार रही है pi पे repeat नहीं मार रही है बचो pi पे repeat नहीं मार रही है देस दिखना इसके बाद value repeat मार रही है बोलोगे sir वही value तो नीचे है नीचे है ना value negative है positive नहीं है so repeat नहीं मारेगी नीचे हो रही है इसके बाद repeat मारना चालो करी तो कुछ बाते समझेगा repeat का मतलब अगर मैं बोल रहा हूँ तो minimum वो x बताओ जिसके बाद वो repeat मार रही है तो उस minimum x को इस function के लिए बोलेंगे period है क्या बोलेंगे बचो period है इसका period कितना होगा 2pi इसका period कितना होगा 2pi ठेक तो ये छोटी छोटी बाते हैं जो आपको समझना चाहिए और एक बात और सुनना ये 2pi के बाद repeat मारती है इसलिए आपने देखा होगा कि sin 2pi plus x मैं कर दूँ तो ये sin x ही आती है आएगी obviously आएगी 2pi पर repeat मारती है तो 4pi भी repeat मारेगी 6pi भी repeat मारेगी ठीक है कोई दिक अतनी है तो इन सारे पर sin x ही आती है समझ बारे हो तो ये एक छोटी सी feel है वो आपको आना चाहिए उसी तरीके से बच्चो cost का graph अगर मैं खीचू तो cost का graph top से चालू होता है अगर simple graph खीचू तो cost अगर x है symbol तो यहाँ से top से चालू होकर के नीचे आती है फिर और नीचे फिर उपर और ये top में फिर वापस यहाँ से ऐसे नीचे top 0 degree पर maximum होती है ठीक, pi y 2 पर क्या होती है 0 आ जाती है तो यहाँ से pi y 2 तो फिर उतना ही gaping लिए pi y 2 यानि यहाँ pi हो जाएगा तो इतना pi हो गया तो भई यह हो जाएगा फिर यहाँ से यहाँ जाएगे तो यहाँ तक pi तो फिर यह gaping pi 2 pi शुरू से बात करें तो 2 pi इसकी भी period कितनी है repeat करने की भई इसकी भी 2 pi है जाना रखिएगा इसमें भी एगर कोई बोले कि अगर cos 2 pi plus x लिख लें तो क्या होगा cos 6 होगा यह सब आँको पता ही है तो यह एक छोटा idea दिया periodic function का ठीक इसको copy करना नहीं है अगर करना चाते है तो आप कर लिजेगा ठीक है लेकिन मैं इसको अटाओंगा क्योंकि हमें actual में यह एक general idea देना था आपको तो हमें periodic function के बारे में knowledge हो गई actual में हमें प्रहाई क्या करना है periodic motion ओहो motion है यह बच्छो periodic motion क्या है एक ऐसी motion जिसमें कोई particle एक certain time के बाद certain which is fixed fixed time के बाद अपने motion को repeat करें अब motion को repeat करें मतलब हर कुछ repeat होना चाहिए path repeat होनी चाहिए ठीक है उसके बाद उसका जो phase है ठीक है जो तरीका है वो भी क्या होना चाहिए repeat करना चाहिए तो ऐसे motion को बोलते है periodic motion ठीक है ध्याद रखेगा ऐसे motion को बोलते है periodic motion या harmonic motion कहते है तो अब आपसे कोई बोचे रहा कि ऐसा कौई कौई सा example है कोई circular motion करवा दीजिए uniform circular motion uniform मतलब एक समान speed से चल रही है बचों यहाँ से हाँ चलने में अगर 2 second लगाई तो अगली वापस चक्कर में कितना 2 second 2 second 2 second हर 2 second के बाद कि वो अपने motion को repeat मार रही है पाद सब कुछ एक जैसी हो रही है यस तो ऐसे motion को बोलते है periodic motion अर्थ की motion around the sun moon की motion around the earth मतलब आप देख सकते हो कि एक certain time होता है जिसके बाद अर्थ repeat मार लेती है तो ऐसे motion को बोलते है periodic motion आपके घड़ी में clock में जो नीचे pendulum लगा रहता है अब देखते हो अगर उसकी बैटरी बहुत दिनों तक चले तो जितने दिन तक बैटरी चले है उस समय तक अगर मैं बात करूँ तो उसकी motion कैसी होती है periodic एक certain time ही लगता है उपर जाने में वापस जाकर करिया और वापस फिट जे repeat मारने में ठीक है तो यह लगाता repeat मार रही होती है अपने motion को repeat मार रही होती है समझ पार है बचो अब ध्यान से सुनना मेरी बात अगर बचो circle motion को uniform न करा करके मैं non uniform करा हूँ पर गया है तो बहुत जल्दी पूरा कर लेगा तो बचो यहाँ path तो repeat हो रही है path तो repeat हो रही है लेकि motion repeat नहीं हो रही है क्यों क्योंकि एक certain time के बाद पहली वाली motion हुई थी अगली वाली motion अगला time में repeat कर रही है अलग time में फिर वापस वही पर पहुच रही है कभी भी repetition नहीं है particle की phase, particle की velocity कुछ भी repeat नहीं कर रहा है समझ पार हो तो जब मैं repeat बोलता हूँ ना motion तो हर कुछ repeat करना चाहिए मतलब उसकी velocity, उसकी direction everything जिस पहले वाले के समझ पार हो तो कुछ confusion होता है इसको ध्या नखना repeating sense होनी चाहिए अब एक बात हो खूब अच्छे से सुनना generally बच्चे book में पढ़ते हैं बड़ा confuse करते हैं इसको ठीक है? मैं आपको clear भी करूँगा मल लो कि बच्चों मैंने एक pendulum ऐसे ठांग दिया अच्छे से समझना pendulum ऐसे ठांग दिया इसको यहाँ पे खीचा वापस छोड़ दिया यहाँ पे खीचा वापस छोड़ दिया सोचो खीचोड़ा ऐसे जाएगी उपर जाएगी ऐसे जाएगी जरा सोच के बताओ ध्यान से सुनना जरा सोच के बताओ क्या इसके motion periodic है या नहीं है सोच के बताओ आप में से maximum लोग बोलोगे कि यह sir motion तो periodic है because sir देखिए यहाँ पे गया वापस यहाँ सर वापस यहाँ बच्चों carefully वाच करो क्या यह pendulum life time तक कैसे करती रहेगी कुछ दिर के बाद top पे जाएगी अगले बाद यहाँ top पे अगले पर में top पे जाएगी कि थोड़ा नीचे रह जाएगी थोड़ा नीचे feet top पे जाएगी कि थोड़ा नीचे थोड़ा नीचे अगली बाद पिछले पाले से थोड़ा पीछे और पीछे क्या लगातार एर ड्रैक के वज़े से एर में जो resistance है उसके वज़े से धीरे-धीर इसका पाथ slow, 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 slow एक से में में रुख जाएगी तो क्या ये motion, हर पल motion repeat हो रही है ना, बिल्कुल repeat नहीं हो रही है ये repeating कहा है समझ पारे हो, मैं क्या बोल रहा हूँ यह repeat नहीं हो रही है एक certain time नहीं है हाँ, एक जैसा motion है to and flow, to and flow, to and flow, to and flow, to यह है, लेकि repeat कहा कर रही है भई तो ध्यान लखी का बहुत important है एक pendulum की motion periodic नहीं है normal situations में लेकिन अगर मैं इसे back up में कराओं, कोई resistance नहीं है किसी भी type का कोई resistive force नहीं है तब, तब बोलोगे कि हाँ सर्च, तब तो कोई problem नहीं है, lifetime करते देगा येस, तब ठीक है, बोल सकते हैं तो अगर आप से कोई बोल ले, कि क्या to and flow, बतलो आगे पीछे आगे पीछे करने वाला, हाला क्या आगे चलके पढ़ेंगे motion क्या periodic है क्या, ना, बिल्खुल नहीं है उसके लिए शर्त ये है कि उस पर कोई resistive force नहीं लगने ही चाहिए, किताब में ये बड़ा confuse करता है बच्चो, ठीक है, सब पढ़ेंगे अभी detail में पढ़ेंगे, फिलाल तो भी periodic के बात करने थे एक ऐसी motion जिसमें कोई particle अपने motion को, अपने motion को एक certain time के बात क्या करें repeat मारें, तो ऐसे motion को बोलते है periodic motion, ठीक है तो चलिए लिखते हैं इसके बारे में such type of motion in which a particle या बड़ी जो भी है repeat its motion after fixed interval of time is called periodic motion periodic motion, ठीक है और यह जो fixed time होता है जिसमें वो अपने motion को repeat मारती है उस fixed time को बोलते है time period ठीक है the fixed time after which particle repeats its motion is called time period इसको जेनरली कैपिल टे से देनोट करते हैं, okay, example, motion of earth around the sun, बोल सकते हैं बच्चों, motion of a particle in uniform circular motion, uniform circular motion, ठीक है, यह हो सकता है, और बता ही, motion of pendulum in clock, और pendulum को छोड़ी दो, उसकी जो hand होती है, minute हैं होती है, या second हैं होती है, जो भी हो, hour होती है, सुई उसकी, वो भी तो periodic motion करती है, एक certain time के बाद repeat मारती है, hour वाली 12 घंडे के बाद, minute वाली 60 second के बाद, मतलब 1 minute के बाद, और समझ रहो मेरे बाद, तो यह चीज, मैं क्या बोल दिया, minute वाली, sorry, hour वाली hand, पुरे 12 hour के बाद, ठीक है, पुरे यहां से 12 hour के बाद repeat मारती है, और minute वाली कितने के बाद, बच्चो, minute वाली यहां से यह से जाने में, उसको कितना लगेगा, definitely उसको बच्चो, एक घंटे लगेंगे पुरे, 60 minutes लगेंगे, और एक minute लगेगा कि इसको second वाले को, clear है, so हम बोल सकने हैं यह भी, motion of second hand, second hand का मतलब समझे हो न, second hand माल वाला नहीं है अभी, minute hand और our hand of a clock, clear बच्चो, और भी example हम देश सकते हैं, जैसे, motion of pendulum बोल सकते हैं, ठीक है, when there is no resistive force occur, कोई resistive force नहीं हूँ, तो वैसे case में हम बोल सकते हैं, periodic motion, इस तरह का, ठीक है, इस तरह के motion को बच्चो, periodic motion बोल सकते हैं, clear है, तो ऐसे बहुत सारे example हम देश सकते हैं, clear बच्चो, कहीं से कोई doubt तो नहीं है, ठीक है, चलिए, इस से इसको पहले, फड़ा फट copy कीजिए, अब हम आगे बढ़ेंगे, आगे अब हम बात करेंगे बच्चो, oscillatory motion के बारे में, oscillatory motion तो हलाकि आपको नाम से ही पहता है, oscillate करना मतलब to and fro, आगे पीछे होना, ठीक है, इसको बोलते है, oscillatory motion, तो चलिए, बच्चो, बात करते हैं अब, oscillatory motion के बारे में, यह oscillatory motion क्या है, जब भी कोई particle, किसी particular point के to and fro motion करें, ऐसे ऐसे motion करें, to and fro motion, इसमें यह नहीं बोल रहा हूँ कि to and fro motion में, भाई, always maximum जहां गई है, वहीं पे जाए, ऐसा मैं नहीं बोला, वसके एक particular point के to and fro, to and fro, अब वो धीरे-दीरे रूख जाए, बात अलग हो, समझरों ना, जैसे simple, जैसे pendulum को देख लो, तो किसी particular point के to and fro, to and fro होती रहती है, धीरे-दीरे उसका amplitude कम, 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 भी हो जाए, कोई दीख रहती है, समझभा रहा हो, मैं क्या बोल रहो, तो ध्यान रखना, oscillatory motion के है, बच्चों, ऐसी motion है, जिसमें कोई particle, किसी particular point के to and fro motion करती है, ठीक है, So, the motion in which a particle moves to and fro, to and fro, एक प्रूभाब से, the motion in which a particle moves to and fro, मतलब आगे पेछे, about a fixed point, ठीक है, is called oscillatory motion, एक एक जासे motion of pendulum ही देख लो, ठीक है, motion of pendulum देख लो, दूसरा और कुछ देख लो, जैसे motion of spring pendulum, spring pendulum का भी वैसा ही motion है, जैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे यहाँ पे spring लगा दिया, table रखती है, इसे, spring लगा दिया, यहाँ पे block रख दिया, ठीक है, और इसको खीच करके छोड़ दिया, एसे एसे करती है, खीच करके छोड़ो के तो ऐसे एसे करती रहती है, और भी बहुत सार एक्जापल है, इसमें तो धेर सार एक्जापल है, जैसे मैं आपको बदा दूँ, जैसे यह water डाल दिया, water है, डाल दिया, और यहाँ पर किसी ब्लॉक को डाल दिया, जो float कर रही है, ठीक है, इसको थोड़ा सा बच्वोड़ो डिप्रेस कर दिया, इसको हलका सा उपर से नीचे डिप्रेस कर दिया, डिप्रेस करके छोड़ दिया, हलका सा difference करके छोड़ दिए, क्या उपर नीचे है, इसे से करती है, कैसा motion है, oscillative motion है, ओके, और भी मैं आपको example बताता हूँ, तो समझेगे अच्छे से, जिससे मन लेजे कि ये charge है, बचो धेया से देखेगा, ये plus q charge है, और ये भी plus q charge है, ठेक, आगे चलके परेंगे हम लोग जब 10 plus 2 में चलेंगे, तो electrostatic में इस पर सवाल भी बनते हैं, बढ़िया, ठीक है, अभी मैं उतना detail नहीं कर रहा हूँ, बस अब इस तो समझाने के खुशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर बचो में एक plus q charge ले लिया, क्या ले लिया, plus q charge, अब इस plus q charge को बीच में रखा फिलह तो बीच में रखा तो इतना तो पता है कि जितना force इस पर इधर लगाएगी, उतनी force इस पर इधर लगाएगी, ठीक है, लेकिन जैसी आप इसको यहाँ पर खिच दोगे, यहाँ खिचोगे, तो यह वाली force कुछ जादा लगाएगी, और यह थोड़ा दूर हो गया तो थो आगे बढ़ेगी, मतलब इस तरह से इसका motion उसके बाद होने लगेगा इस लाइन पर, ठीक है, तो मैं A-B ले लेता हूँ, तो motion of plus Q on A-B, क्या कर लाएगा, क्या कर लाएगा बचो, obviously क्या कर लाएगा, oscillatory कर लाएगा, किस point के बाउट, O point के बाउट, ठीक है, motion of O, sorry Q, on A-B is oscillatory, क्लिड़े बचो, ये चीज़ भी हो सकता है, बहुत सारे और एक example मैं दे सकता हूँ, जिसमें कोई particle किसी particular point के आगे पीछे, आगे पीछे, motion कर रही हो, तिया रहीर सारे examples है इसके, ठीक है, आगे पीछे वाली motion, ठीक है, अब देहांस देखिएगा, हम लोग ऐसा कर लें, जैसे, एक rod है, ये spring है, बच्छो इसको मैं थासा ऐसे खीज दू, नीचे तक depress कर दू, छोड़ दू, क्या आगे पीछे, आगे पीछे ऐसे करेगे, ऐसे, ऐसे, ऐसे करेगे, तो इस particular point के, इर्द, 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 ऐसे two and four motion कर रही है, तो इस जो particle है, यहाँ पे, उस particle के motion को हम क्या बोलेंगे, बच्छो, two and four motion को बोलेंगे, तो कैसा motion होगा, definitely वो भी क्या होगा, oscillatory होगा, समझ पारे हो, तो रेर सारे example में दे सकता हो, अब यहाँ पे कुछ बाते हैं, important वो समझना है, क्या, oscillatory motion, periodic होगा, oscillatory motion, all oscillatory motions, are not necessarily, periodic, ठीक है, सारे के सारे oscillatory motion, periodic कोई जरूरी नहीं है, example के तोर पर मैंने बता है, motion of pendulum in air, क्या वो, यह कैसा होगा, oscillatory तो होगा, to and four motion तो होता है, होगा न, but not periodic, क्योंकि लगातार इसकी जो path होगी, वो बदलते ही जाएगी, time भी बदलता चला जाएगा, यह हो गया, और भी example पर देता हूँ, अब इसी का मैं उल्टा कर दूँ, motion of pendulum in vacuum, बच्चो अगर मैं वैकम में कराब हो, तो क्या हो जाएगा, oscillatory होगा, हाँ, oscillatory तो होगा ही, oscillatory तो होगा, और क्या periodic होगा, यास, periodic भी होगा, इसमें कोई problem नहीं है, दोनों होगा, समझ पारे बच्चो, तो छोटी छोटी चीज़े हैं, जिसको समझना है हमें, तो फिलहाल बच्चो अभी हम लोगों ने क्या क्या कर लिया, periodic motion के बारे में समझ लिया, oscillatory motion के बारे में समझ लिया, कि oscillatory motion होता क्या है, अब बच्चो बात करेंगे, simple harmonic motion, ठीक है, name simple क्यों पर रहा है, इस पर भी analyze करेंगे, इसको भी अच्छे से analyze करेंगे, और साथ-साथ simple harmonic motion कैसी motion है, जो हमें इस सेप्रम विश्यस्टू से पढ़नी है, ठीक है, सब चीज को देखेंगे, पहले इस सब चीज़ों को कॉपी कीजिए, फिर बच्चो हम आगे बढ़ेंगे, चलिए बच्चो अब बात करते हैं हम लोग simple harmonic motion के बारे में, simple harmonic motion क्या है, तो पहले मेरी बात समझेगा, to and from motion, to and from motion मतलब oscillatory motion, ठीक है, oscillation वाला, तो as c to and from motion, जिसमें particle की acceleration, directly proportional to उसके displacement के बढ़ाबर, मेरे बात ध्यान से सुनना, कोई भी particle to and from motion कर रही है, ठीक है, हमें पता था, लेकिन to and from करने वाली particle में मल लिजए, किसी खास टाइप acceleration है, ठीक है, तो उस acceleration की value, ध्यान से सुनेंगे, उस acceleration की value, directly proportional to x होनी चाहिए, ठीक है, तो ऐसे case में उस particle को बोलेंगे, वो simple harmonic motion कर रही है, अभी सीधर सीधरी बात ऐसे समझते हैं, ठीक है, अब आपके दिमाग में एक बात होगी, कि सर, oscillatory motion में तो इस तरह की कोई बात नहीं थी, हाँ, वाक ही नहीं थी, क्योंकि oscillatory motion में मेरे को कोई force वोर्स से लेना देना बिल्कुल नहीं है, मेरे को बस यह मतलब है कि किसी particular point के two and four motion करें, चाहे जैसे करें, चाहे बच्चों उस पर उस समय में कोई force नहीं भी लग रहा हो, वैसे case में वो two and four motion होती है, ठीक है, जैसे माल लिजए कि कोई दो wall है, यहाँ एक ball को fake दिया गया है, frictionless है, गई, टक्राई, उसी बगद उस पर force लगा, टक्राने के बएसे इसी धर आई, जाते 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 फिर टक्राई, वापस आई, तो center वाले point के about the two and four motion तो वो करी रही है, तो यह तो oscillatory हो जाएगा, लेकिन यह SHM के बारे में बात नहीं करेंगे, SHM के बारे में उन्हीं सब बाबात होगी, जो two and four motion कर रही है, लेकिन उस पर लगातार forces लग रही होगी, और वो जो force होगी बच्चो, वो directly proportional to उसकी displacement होगी, ठीक, force के बारे में, या फिर force जब directly proportional to displacement है, तो acceleration भी directly proportional to displacement होनी चाहिए, ठीक है, जब displacement ना हो उसकी, अब कहां से displacement ही हम लो देखेंगे, अब displacement ना हो, तभी force 0 होनी चाहिए, acceleration 0 होनी चाहिए, यह एक condition है, simple harmonic motion में, ठीक है, तभी मोटे मोटे तरपर क्या बोलोगे, जब कोई पार्टिकल पर हर पल एक force लगनी चाहिए, या उसकी acceleration होनी चाहिए, और उसकी जो acceleration होनी चाहिए, वो हमेशा directly proportional to x होनी चाहिए, ठीक है, पर simple भाष हमें इसको ऐसे लिखते है, तो such oscillatory motion, ठीक है, such oscillatory motion in which particle, या फिर ऐसे directly लिखते है, acceleration of the particle is directly proportional to its displacement, और इसकी displacement कहां से लिखते है, from mean position, सब मैं बताऊँगा mean position क्या होता है, पहले जो इसके बारे में definition है, उसको समझ लेते हैं, ठीक है, तो इसको लोग क्या बोलते हैं? मतलब ऐसी motion जिसमें कोई particle oscillate तो कर रही है, लेकिन उसकी जो acceleration है, यह condition है, और कमाल की बात यह है, कि उसकी जो acceleration चुकी एक vector of physical quantity है, तो उसकी direction हमेशा mean position की तरफ होनी चाहिए, इसको भी आप चाहो तो इसमें indicate कर लो, ठीक है, इसमें indicate कर लो, and always directed towards main position, ओके, is called SHM, ओके, तो मैंने क्या बोला भी, कि जो condition है, a must be proportional to x, तो displacement के directly proportional, ठीक है, हमेशा, clear है, अब जो, इस पर हम लोग विशेस बात करेंगे, ठीक है, यह चीजे क्या होती है, जब इसको बड़ावर करते हैं, ठीक है, actually मैं आपको एक खास तरीके से बताता हूँ चीजों को, a directly proportional to x, इसका मतलब है कि f will also be directly proportional to x, लेकिन यह x बचो minus लगाते हैं, क्यों minus लगाते हैं, वो भी थुरी दिर में समझ में आ जाएगा, ठीक है, direction को ले करके, क्योंकि particle को जब आगे लाओगे, तो उस पर जो force लगेगी, जो पीछे लाने की force है, क्योंकि कोई particle आगे बढ़ती है, तो उस पर force हमेशा पीछे लगेगी, तभी तो वो अपस लौट के आएगा, अगर कोई particle पर आगे force लग रहा है हमेशा, तो वो हमेशा आगे ही चलती चले जाएगी, तो SHM करने वाले particle के लिए, हमेशा दिमा में रखिएगा, आभी मैं सब कुछ feel कराता हूँ, तो आप field भी कर लिजे, सब कुछ feel कराता हूँ, suppose कीजिए कि कोई spring है, और इसमें मैंने किसी object को ऐसे बाद रखा रहे हैं, अब सोचिए, जैसी इस spring वाले block को आप यहाँ पर खीशते हूँ, तो क्या होता है ज़रा बताओ तो, बचो आप देखोगे, कि यह आगे extend कर गए यह से x में, तो इस पर force किदर लगा है, पीछे, कितना force लगा, कि x के बरावर लगा, यह तो अपने spring में पढ़ा है, तो आपने खीचा आगे, आपने खीचा आगे, force लगी पीछे, तो भई आगे खीच करके छोड़ोगे, या आगे जब जा रही होगी, तो force तो पीछे लग रही होगी, अच्छा, जब यह यहाँ पहुचेगी बच्छो, जब यह यहाँ पहुचेगी, स्चोचो, तो ऐसे case में फिजभ होचेगी, उसके बाद speed, require कर लेगी, जैसी speed, require कर लेगी, ठीक है, तो फिर यहाँ पर जाएगी, तो force कि दे लगेगा, displacement के just क्या लगेगा, opposite लगेगा, displacement के क्या लगेगा, opposite लगेग पीछे चला जाएगा तो displacement इसकी इधर हो जाएगी लेकिन जैसी पीछे चला जाएगा तो displacement इसकी इधर लेकिन force किदर लगेगा बच्छो इधर जब यह spring को compress करोगे तो force ऐसे लगेगा तो आप देख रहे हो कि हर जगा force और displacement एक दूसरे क्या हो रहा है इसलिए हम लोग क्या करते हैं वच्छो इसको minus लगाते है जोकि वेक्टर में लिख रहे हैं अब जो ध्यान से सुनना जब हम इसको बड़ावर करते हैं तो एक constant आता है जिसको हम लोग k बोलते है ठीक है where k is known as force constant where k is known as force constant इसे हम force constant कहते है ठीक है अब फिर से एकसे लिसन प्याएंगे भी don't worry यहां तक तो ठीक है अब फिर से इसको ऐसे करते हैं बच्छो अगर मैं f को थोरी देर के लिए लिख दो m into a या फिर यहां साब से बड़ाता हू f बड़ावर क्या है बच्छो minus k into x बेक्टर नहीं लग रहा हूँ क्या m into a लिख सकता हूँ minus k x a को लिख सकता हूँ minus k by m और k by m को हम एक constant लेट कर लेड़े हैं omega square फिर omega square equals k by m कोई बुराई नहीं है तो omega अगर कभी जरूत महसूस होगा तो क्या लिखोगे k by m इस टर्म को हमेशा हम omega बोलेंगे ठीक है तो अगर x listen कोई पूछे originally क्या होती है shm करने वाली particle का तो यह होती है minus omega square x और यह omega क्या होती है root tender k by m k जहां क्या है force constant m क्या है उस particle की mass है जो shm कर रही है तो यह है बच्छो अब मेरी बात अच्छे से सुनिएगा कुछ बाते हैं जो बहुत जरूरी है यह equation बच्छो या फिर उसी को हमने आगे बढ़ाया यह equation सबसे basic equation है shm के लिए shm के definition में यह include है कि acceleration must be directly proportional to x ठीक है तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि acceleration must be proportional to x clear है अब एक बात और acceleration proportional to x यहनि force proportional to x यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है अब सुनना देहान से बच्छो f बढ़ावर minus k x हो किया तो और वो force कैसे होती है इस force का क्या नाम होता है बच्छो restoring force क्या बलते है इसको restoring force किसी भी spring को खिषते हो वापस एक ऐसी force जिसके वह पीछे जाना चाहती है उसे हम लोग बलते है restore करने के लिए जो force जरूरी है यहाँ तक तो ठीक है तब सुनना मेरी बात मैं जो समझाना चाह रहा हूँ बहुत छोटी-छोटी बाते है समझना बचो सोचो कि मेरे पास f बड़ावर क्या है minus k x जरा इसको हम लोग analyze करते है अगर यह minus नहीं होता तो कोई भी particle research हम नहीं करता सोचो दिखो कैसे मालनो यह o point ठीक है इसको mean position कहते है अभी mean position मैंने define किया नहीं है बस मैं पोल रहा हूँ mean position mean position बता रहा हूँ mean position किसे कहते है mean position एक ऐसी position है जहाँ पे net force 0 हो position a point where f net 0 यह acceleration भी 0 ठीक है वैने बोला है कि ssm करने पाल वाली particle का acceleration directly proportion to x होनी चाहिए तो एक ऐसा समय है जहाँ पे acceleration भी 0 हो जाती है एक पलवर के लिए ठीक तो जिस जगह पर acceleration या यह बोले force उस पर net 0 हो जड़ी है उस point को क्या बोलते हैं मिचो mean position अब बता इस spring वाले system में कहाँ पे इस particle पर net force 0 होगा जहाँ यह natural length पर होगी जब natural length पर spring होगी तो उसमें elongation ही नहीं होगा जब elongation ही नहीं होगा तो f ब्राबर k x तो होगा ही नहीं तो force ही नहीं रगेगा मतलब spring वाले system में हम बोल सकते हैं कि spring इस वाले system में spring जहाँ natural length पर रहती है इस वाले में horizontal वाले में vertical वाले में नहीं वो सब देखेंगे अभी तो इस वाले में जहाँ यह अपने natural length पर रहती है वहाँ पर इस वाले में इस पर कोई force नहीं लग रहा है तो उस जगा को बोलेंगे वो mean position है ओके now let's move if बड़ाबर k x की बारे में बात मैं कर रहा था कि बच्चो अगर माल दिजे कि मैं मैं माइनस केक्स नहीं लिखता तो क्या लफ़ा होता प्लस केक्स लिखता तो क्या होता सबोच किजिए कि particle का displacement x है displacement इधर है और force भी दर लग रही है तो क्या पीछे कभी लौट के आएगी कुईसी वा force आगे है और displacement भी आगे कभी पीछे लौट कियाएगी इसलिए यहाँ पर क्या लगाते है बच्चो माइनस एक तो फील यह है दूसरी फील मैं आपको बदाता हूँ आपके दिवाए में एक बात आ रही होगी कि सर f इक्वल्स माइनस के x स्क्वेर हो जाए तो क्या problem है क्या ये भी shm करेगी या shm कहते है क्या ये two and from motion करेगी बच्चों के मने में बहुत तरगी बात आती है कि सर माइनस के x की पावर अगर मैं two कर लू तो क्या ये two and from motion करेगी सो बच्चो ध्यान से देखो कैसे मामला इसमें फसेगा गौर से सुनना शायद आपको लगेगा कि पीछे लोटके आएगी लेकिन ऐसा होगा नहीं सुनना बच्चों यहाँ कोई particle गई ठीक तो अभी x क्या है positive आगे displacement है तो x क्या है positive तो force किदर होगी पीछे ठीक है force पीछे तो एक समय में जाकर rest में आएगी यहाँ से particle चली लेकिन जैसी particle बच्चों इस side में आ गई तो इस side में x क्या होगी negative x क्या होगी बच्चों negative तो जैसी x negative होगी को और से देखीएगा बच्चों x negative होगी तो x negative का square करेंगे तो क्या होगा positive x negative का square करेंगे positive पॉजिटिव निगिटिव निकेटिव निकेटिव मतलब फור्स अभी भी क्या लग रहे है ऑफ अब सोचो यह पार्टिकल को बच्छो मैं जब यहां से आगे चोड़ων का मतलब यहां से आगे चोड़ूँ मतलब यहां से आगे चोड़ लेकिन लॉट के आई और लॉट के आई आते आते इसके बाद के situation में देख रहे हैं X मेरा negative है, negative डाना, negative का स्कार, positive और पीछे negative रहे गया force भी negative, force भी negative और इधर चारी तो displacement भी negative क्या बच्वी ये लगाता इधर भागते चला जाएगा, क्या वापस कभी लॉट के आएगा सोच के देखो, कभी लॉट के आएगा, तो ध्यान लखेंगे, ये कभी भी SHM का, SHM का तो possible ही नहीं, SHM का तो condition है आपके मालूम हो गया मतलब ये oscillation का कभी equation हो ही नहीं सकता, कभी oscillation का equation हो ही नहीं सकता, थोड़ा feel कीजेगा, अच्छा एक और ची में समझाता हूँ, अगर minus x की power, अगर मैं 3 लेलू तो, odd वाला लेलू तो, अब आप चोधियान से, अब बोलोगे कि सब आगे बढ़ेगी तो x positive, तो force negative, positive का square तो negative, ठीक, पीछे बढ़ेगी ये particle अगर पीछे चले जाएगी तो x negative हो जाएगी, ठीक है, तो force कैसी होगी, negative का q negative, तो force positive, मतलब force positive का मतलब force कीज़र लगेगी, इस side में, यह force negative side में, force positive side में, इधर positive direction, तो क्या यहाँ भी बचो लॉटनी की समामरा है, बिल्कुल, ऐसे जाएगी, पीछे force लगेगा लॉटनी, अब बचो इसमें भी तुम देख रहे हो क्योंकि SHM के लिए basic definition है, कि उसकी force x के 1 power p होनी चाहिए, acceleration उसकी x की power 1 होनी चाहिए, ठीक, basic definition है, यहाँ no doubt particle 2 and 4 motion कर रही है, हवेशा, इस o point के बाद 2 and 4 motion कर रही है, दम दिख रहा है, कि जब particle का displacement आगे है, तो force पीछे, पल्टी मारेगा, ही मारेगा, और जब particle पल्टी मा because by definition, acceleration must be proportion to x की power 1, जो कि यहाँ x की power 1 नहीं, बलके क्या है, 3 है, अब इस पूरे logic से एक बात समझो, यह analysis करने का कुछ मतलब था, क्या भा, अगर कोई particle oscillation कर रही है, तो क्या minus x, minus k x की power बच्चो odd होगी तो हो सकता है, हाँ, 1 होगा तो होगया, 3 होगया, तो oscillation होगया, 5 हो तब भी हो जाता, 7 होता, क्या even power बाला होगा, नहीं, तो सुनना ध्यान से, minus k x की power n, minus k x की power, यह general equation है, oscillation का, जहाँ पे n odd होनी चाहिए, ठीक है, जहाँ पे n क्या होनी जानी चाहिए, odd होनी चाहिए, अब उन सारे powers में से, सबसे simplistic power क्या है, सबसे simple power क्या है, सोचो, 1, obviously, स तो ध्यान रखिएगा, कुछ छोटी-छोटी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, कि अगर कोई पूछे, कि f बड़ाबर minus k x की power n, क्या यह general equation है, oscillation की, जहाँ n odd है, तो यह general equation है, oscillation का, ध्यान रखिएगा, जेनरल equation है, और इसमें से n के जगा पर one put कर दें, तो क्या मि लगा बच्चो, simple harmonic motion, यह दरसल कहानी है, लेकिन अभी हमें विशेज सुबसे क्या प्राई करनी है, विशेज सुबसे क्या प्राई करनी है, कि अगर acceleration displacement के one power पर हो, three power ना, five power नहीं, oscillation अभी भी होगा, लेकिन SHM नहीं क्या लाएगा, यही बात बच्चो, आगे के classes में SHM है की नहीं, तो बहुत ही आसान है, आप क्या कर लो, उसको उसको फोर्स निकाल लो, देख लो कि X की power 1 है या नहीं है, ठीक, और कभी कभी पूछेगा कि कुछ limitations लगाओ, कुछ conditions लगाओ, जिससे X की power 1 हो जाए, तो वो भी आपको जनना पड़ेगा, यानि कुल मिलाकर क अगर कोई particle किसी particular point के to and fro करता हुआ motion कर रहा है, तो वो oscillation होगा, SHM होने के लिए उस पे लगने वाला force X की power 1 होनी चाहिए, ठीक, और directed to bars तो origin होनी चाहिए, या equation बाज बात करें तो F equals minus KX की power 1, और उसमें एक बात और सिखा कि minus KX की power odd कोई भी ले ले तब भी वो oscillation होग ये conclusion है complete, ठीक है, तो SHM की बात है समझ में आ गई, condition समझ में आ गया, अब इसके बाद बच्चो केवल maths है, इसमें कुछ भी नहीं है, physics कुछ भी नहीं है इसके बाद, केवल maths है, तो चलिए पहले इसको आप कॉपी कीजए, तो मैं आपको धीदरे feel करवाता हूँ अब बच्चो आगे बढ़ते हैं, अब बच्चो यहां से आगे बढ़ने के दो तरीके होते हैं, ठीक है, एक बड़ा ही जेनून तरीका होता है, जिसमें integration वगरा बहुत, मतलब पूरी की pure maths involved होती है, और एक ऐसी चीज़े होती है, जो इस टेंडर फॉर्मेट की चीज़े होती है, कुछ इस टेंडर रिजल्ट को फॉलो करते हैं, और चीज़ों कुसी दिया आगे बाते हैं, मैं बच्चो सबसे पहला, एक सिंपल तरीके से पहले सिखाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे आप में से लोग जो होंगे, वो बीगिनर से हैं, उनको पहली बार में इतना ज प्लानिंग करते हैं, अब क्या पढ़ेंगे, अब क्या पढ़ेंगे, अभी बच्चो हमारे पास मकसद देखा जाए, तो दो तीन मकसद हैं, जिसमें पहला एक दो मकसद मैं पहले किलियर कर देता हूँ, हमारा मकसद ये है, कि अब कोई भी पार्टिकल जो SHM कर रही है, मत तो अब बताओ, उस पार्टिकल का क्या क्या बदल रहा है, और कैसे बदल रहा है, तो एक बात मैं पहले क्लियर बता दो, कि कोई भी पार्टिकल अगर SHM कर रही है, तो बच्चो उसकी हर चीज वैरी करती है, एक चीज को छोड़के, अब वो एक चीज है, क्लियर रहा भी वो एक चीज क्या है, बात करेंगे, कोई भी पार्टिकल अगर्टिकल SHM कर रही है, तो उसकी हर चीज वैरी करती है, एक चीज को छोड़के, हर चीज का क्या मतलब, उसकी पोजीशन, Yes, मास बास तो वैरी करने का चीज नहीं है, उसकी पोजीशन, उसकी not decreasing, ठीक है, या changing कह सकते हो, हर कुछ उसका क्या होता है, change कर रहा होता है, time के recording, और repeating sense में change कर रहा होता है, ठीक है, मतलब periodic change हो रहा होता है, मतलब कहने का यह मतलब कि velocity किसी भी पल में कुछ खास आई है, कभी न कभी वो पापस आनी है, acceleration कभी किसी कास पल में किसी खास value का है, और किसी खास direction में, कभी न कभी वो लासरी फिर से होगा, क्योंकि two and four motion हो रहा है, particle कभी न कभी वहाँ पहुचेगी, और सेम तरीके से पहुचेगी, तो acceleration भी repeat करेगा, energy भी repeat करेगा, kinetic energy भी repeat करेगा, potential energy भी repeat करेगा, समझ पा रहे हो, त विलासिटी, फोस, कानेडिक इनर्जी, पोटेंसिल इनर्जी, एबरीधिंग, लेकिन टोटल इनर्जी हमेशा फिक्स रहती है, जाना रखिएगा, टोटल इनर्जी कोई भी पाटिकलर से जम करती है, उसका हमेशा फिक्स रहता है, ये बहुत अच्छा पॉइंट होता है, इसकी एक्सलेशन हरपल चेंज हो रही है, पोजीशन हरपल चेंज हो रही है, तो सर्क किसी भी समय में आप क्या उसकी कानेट्री नेर्जी बता सकते हो, येस, बता सकता हूँ, किसी भी समय में सर्क क्या उसकी एक्सलेशन बता सकते हो, येस, हर कुछ मैं आपको बता सकता ह बच्चो हर कुछ निखालेगा वही जो procedure है अभी वही हम लोग follow करने वाले है ठीक है तो आप सुनना ध्यान से तो जो वह equation बराएंगे जैसे कोई भी particle किसी भी time में कहां पे है कोई भी particle की position कहां पे है कब तो बच्चो इस तरह के जब हम equations वगरा बनाते हैं तो simply इस type की equation को है equation of SHM मतलब x किसी भी particle की displacement कब कहां है अगर हम इसको लिख लें so this is simply equation of SHM लेकिन मैं क्लेवन उसको नहीं बोलता कि भी वह ही equation जो है वो SHM की equation है particle की velocity भी किसी instant पे निकाल लो वो भी equation of motion ही equation of SHM ही है लेकिन विशे सुप से हम लोग क्या करते हैं बचो हम लोग generally displacement का ही equation लिखते हैं और उसी को equation of SHM हम बोलते हैं ठीक है in general समझ पार हो मैं क्या बोल रहा हूँ तो अब मैं क्या करने वाला हूँ कि कोई भी particle SHM करेगी तो उसका equation of SHM क्या होगा या डारेक्ट वहाशना बात करें तो उसकी position किसी दिये वे time पर क्या होगी variation तो होगी ही और पक्का ध्यान से सुनना शुड़ू में ही आप periodic function बताया था मैंने याद करो sign function, cost function यह सब क्या होती है? periodic function होती है ठीक है? मतलब लगाता repeat करती है तो जब भी कहीं मन में आया कि sir इसका displacement तो repeat करेगा पक्का sir sign में function होगा? guarantee होगा cost में हो सकता है? हो सकता है क्या sir velocity बदलेगी तो क्या velocity में sign में होगा? बिलकुल होगा kinetic energy sign में होगा, cost में होगा? बिलकुल होगा sign cost में सब किसी एक में होगा बाते समझ मारी में क्या बोल रहा हूँ? ठीक है? तो यह कुछ कहानी है बच्चों जो आपको शुडू में ही दिमा में बैठा के रखना है ठीक है? आज lecture में कुछ ज़्यादा पढ़ा नहीं हो, बसको feel कर रहा हूँ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कि actual SHM क्या है? उसको feel करो सिधे रटा मार के पढ़ाई करने से कुई फायदा नहीं है ठीक है? तो planning समझ में आ रही है? अभी particle की अब बात करेंगे, तो अभी तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन कुछ starting में बात करेंगे, और अभी जो काम करने का तरीका है, बड़ा ही straight है, ध्यान से देखना अब बात करते हैं, equation of SHM ठीक है? equation of SHM, ध्यान से देखिएगा for SHM, condition क्या है? हम लोगोंने पता कर लिया है, SHM के लिए condition क्या है? कि force या acceleration जैसा भी लिखना चाहो, acceleration must be proportional to x की power 1, minus x की power 1 और हमने इसको देखा है, तो minus omega square x, where omega is something आपको पता है, क्या acceleration को बच्चो, d b by dt लिख सकता हूं, differential form में होता ही है, d by dt आप सब लोगों पता है कि velocity को हम क्या लिख सकते हैं, d x by dt लिख सकते हैं और बच्चो, क्या ये second derivative है x का, तो क्या d2 x by dt 2 में लिख सकता हूं, दो-दो का differentiation किया गया है, तो ऐसे लिखते हैं, ये symbol में लिखते हैं, minus omega square x इसको इधर लिख सकते हैं, तो d2 x by dt2 plus omega square x equals 0, बच्चो ये जो equation मिला displacement के term में, लेकिन differential form में हैं, इसको बोलते हैं, standard differential equation of shm, standard differential equation of shm, ध्यान रखेगा, ये standard differential equation of shm, ठीक है, हमेशा याद रखेगा, d2 x by dt2 plus omega square x equals 0, इस पर बिशे सोर भी बात करेंगे, अभी ये फिलाल simply समझ गया, d2 x by dt2 plus omega square x equals 0, क्लिड़ बच्चो, कहीं से कोई doubt तो नहीं है, ओके, ये सी समझ में आगया आपना, अब सुनना, हमने क्या planning किया था, बच्चो हमने planning किया था, कि particle की displacement चाहिए, किसी भी instant में, हमने displacement निकालने की कोशिश की, लेकिन ये कुछ और आगया, मतलब ये t और x में relations तो है, लेकिन कैसी relation है, differential relations है, और हम चाहते हैं कि हमें कोई एक x और t में एक relation मिले है, sine cos byla में मिले, क्योंकि x repeat कर रही है, ठीक, तो अब ध्यान से देखिएगा, कैसे हम निकालते हैं, displacement particle का, displacement of a particle at a given instant या इसी को बोलेंगे, equation of shm, इसी को बच्चों हम लोग equation of shm भी बोलेंगे, ठीक है, general equations जो होग थी है, कैसे करें, एक तो निकाला जाता है बच्चों, ठीक, एक तो निकाला जाता है इसको, और एक direct लिखा जाता है, अब direct कैसे लिखा जाता है, वो भी थुरी बात में चर्चा करता हूँ, d2 x by dt2 plus omega square x equals 0, बच्चों यह shm की maths पर होगे, आगे की maths का मतलब 10 plus 2 की भी नहीं, graduations के part second और third के बारे बात कर रहा हूँ, अगर आप आगे की maths पर होगे, तो यह second order का equation है, ठीक है, अब चो second order की जब कोई equation होती है, ठीक है, तो इसका solution होता है, यह हमें यहां नहीं पढ़ना है, इसका solution हमें hard class में पढ़नी है, बस हमें उसका format को याद रखनी है कि ऐसे equation के solution क्या होते है, ठीक है, तो मैं direct लिखो अगर solution of equation 1 is given by, देखिए, hard differential equation का एक solution होता है, समझझे की कोशिच किए, कोई भी differential equation होता है, अथ्वा side में समझा देता हूँ, इसे dy by dx या फिर dy by dt बरावर मानलो t a square, ठीक है, या फिर 2t, अब चो हर differential equation का अपना एक solution होता है, तो dy by dt बरावर 2t आगे है मेरे पास, या यहां पर dxy dt कुछ भी, यह एक differential equation है, अब चो इस differential equation का भी अपना एक solution होगा, अब क्या होगा, मैं आपको बताता हूँ, इस differential equation का एक solution होगा, t a square, एक solution, देखो, x और t में क्या टूटी बापास आजाएगा, अब वो लोगे सार, इसमें तो मैं हजारों लिख दूँगा, 9, 5, 6, minus 1, कुछ भी, मतलब, इस differential equation के, क्या बच्चो हजारों solutions हैं, हैं, मतलब, इसका कोई न कोई तो solution होगा न, similarly, ऐसे differential equation के भी अपने solution होते हैं, जो यहाँ नहीं पढ़ना है, इसको accept कीजे पहले, आगे तो पढ़ना ही है, काफी डिटल पढ़ोगा आगे, so, इस equation की, अगर हम solution निकाले math से, तो direct में लिख रहा हूँ, given y, x equals, एक कोई constant a, sin omega t, omega यही वला omega और t यही वला t, a कोई नया चीज है, अब प्लस हम 5, यह भी constant है, यह दोनो constant है, ठीक है, a and 5 are constants, बाद में इस constant का विश्यस नाम करेंगे, लेकिन फिलाल constant मान के लिए हैं, तो बच्चों यह एक general equation होती है, और कमाल की बात है ő, plus भी हो सकता है, और minus भी, तो चलो, plus ही लिखता हूँ, phi को मैं बूलता हूँ, कि यह plus भी हो सकती है, और minus भी हो सकती है, ok, phi plus भी हो सकती है, minus भी, खैर, तो इस differential equation का बच्चों, यह एक क्या हो गया, solution हो गया, जो कि generally हम लोग किसमें लिखता है, के फिछे logic है क्यों बोलते हैं अब amplitude का मतलब आप में से बहुत सारे लोग maths पड़े होंगे तो कोई भी जैसे maths में अगर लिखते हो y equal sin theta इसका max value क्या होता है बच्चो 1 होता है ना ठीक pick values pick का मतलब कि top उपर का अचा है top नीचे का pick value क्या होता है 1 या minus 1 अगर मैं 2 sin theta लेख दू तो इसका max value क्या हो तो बोलो के सर इसका तो 1 हो या पीछे 2 है तो सर इसका 2 और plus minus 2 हो ठीक अब देखो इस ये भी तो एक टिग्रो मेटिकल है और sin वाला ही है मैं पोच्चों कि x की maximum value क्या होगी तो बोलोगे सर इसका है minus OH होगी न भी तो ये जो value बता रही है वो x की सबसेज्यादा से ज़धा value बता रही है और जबधी कोई particle SHM करती है सब पढ़ेंगे आगे जब भी particle SHM करती है तो SHM करने के दरमान ऐसा तो नहीं है कि वो कहीं भी जाकर के दूर चली जा रही हो एक फिक्स जगा पर जाकर के लोट के आती है तो maximum displacement mean position से होती है mean position क्या होता है जहां पर net force 0 होती है तो maximum position पर जहां पर होती है maximum displacement पर जहां पर होती है उस maximum displacement को amplitude कहते हैं तो दिख भी रहा है कि सर यह SHM की equation है mathematics लगाते हैं सर तो x की maximum value सर a होने वाली है क्योंकि sin function cos friction का maximum value 1 होता है तो इसलिए सही भी है कि सर amplitude होगा फिर बोलोगे सर यह initial phase क्या है बचो initial phase क्या है कोई भी sin theta यह cos theta जब हम बनाते हैं तो यह इस पूरे term को हम argument कहते हैं क्या बोलते हैं बचो argument clear समझना इस term को हम argument कहते हैं omega t plus phi को लोग क्या बोलते हैं argument और यह periodic function है इसको हम कभी-कभी harmonic function भी कहते है so यह argument है अब बताओ यह जो argument है बच्चो variable है argument variable है क्योंकि इमें time है तो भी variable है अब बताओ इस argument की शुरुआत की value क्या होगी argument variable है अब शुरुआत की value क्या होगी शुरुआत का मतलब t equals 0 initial value क्या होगी तो जैसे t बराबर 0 डालोगे तो पूरा argument की value क्या होगी what is this argument what is this argument तो at t equals 0 की में बात करूँगा तो इसके argument की value होगी फाई की इसलिए इस फाई को बोलते है initial phase actually इसको phase ही बोलते है argument बोलो या SHM में इसको हम लोग क्या बोलते है phase mathematical ये क्या होता है बच्चो phase होता है ठीक है तो बताओ ये 5 बच्चो initial phase है ना इस पूरे term में t ब्रावर 0 डालेंगे तो बचेगा कौन phi इसलिए इसको बोलते है initial phase समझ पाढ़े हो तो अभी चीजों को सीधे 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 सीखो ये तो हुआ यहाँ से differential इसमें तो कुछ ज़़ा है ही नहीं आप एक पर देखलो अच्छा से मैंने बोला कि mathematics में ऐसे equation का solution होता है मैं सम्झाने की कोशिश करी है यहाँ से कि अगर मेरे पास कोई एक differential equation अलड़ी है तो हर differential equation का अपना एक solution होता है उस अधारप्रम कह सकते है उस अधारप्रम कह सकते है कि इसका भी अपना एक क्या है बचो एक solution होगा और solution इसमें बहुत सारा था t square, t square plus 4, t square plus 9 ऐसे कुछ इसका solution भी हो सकता है तो इसका अलड़क solution होता है उसी तरीके से इस differential equation का अपना एक solution होता है और वो solution किस format का होता है इसका अपना एक solution होता है और किस format का होता है x equals sin omega t plus 5 यहाँ कोई constant होती है और 5 जहाँ कोई constant होती है अब इसी में हमने कोई किया तो यहाँ पर 4, 9, यहाँ पर कोई constant आ रहा था समझ रहो ना तो वैसा ही कुछ यहाँ पर आता है हमें इससे लिला दिला नहीं है इसको तुम्हें हटा दूगा बस समझने के लिए मैंने इसको रखा है इतनी बात है क्लिए रहे बचो तो यह है आपका ठीक है SHM का दो equations एक कौन सा equation differential equation और दूसरा कैसा है बचो एक linear type का है और दोनों को हम equation ही बोलते है SHM के ठीक है अब यहां पहुचने के लिए एक तुरा सा math से है direct कर लो कोई attention नहीं है आगे को refer कर लो बचो एक तरीका यहां भी है थोरा सा घूम के आना होगा और हम लोग इस चीज़ को भी proof कर सकते ठीक है मैं करूंगा don't worry मैं करूंगा अब दोनों तरी से करूंगा आप पूरी feel करवा दूंगा ठीक है लेकिन हाला कि उन सब चीज़ों कोई लेना देने नहीं है सवालों को बनाने में भई यह equations जरूरी है यह equations जरूरी है हमें उसे कोई मतला भी नहीं है लेकिन पढ़ रहे हो तो उसका एक feel होना जरूरी है ठीक है तो आज के विडियो शेशन में मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा ठीक है आज आज आपका एकदम से fundamental class था basic class था पहले इसको clear कीजिए समझी चीज़ों को फिर अगले विडियो शेशन से हम लोग इस पर बहुत अच्छी सी बातें करेंगे इसको फिर एक बार highlight करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे फिर तो एक बार recap करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे तो clear बच्चों मिलते हैं next relationship ओके थैंक्यू